कि हम लोग वो सारे questions को discuss करेंगे जिन questions में a plus b plus c equal to 0 होता है ठीक है और generally ऐसे वो questions होते हैं जहां पर हम लोग value भी substitute करते हैं तो काफी सारे हम लोग आज questions करने वाले हैं तो फटा-फट आप लोग एक दूसरे को वीडियो शेयर कर दीजिए और एक साथ फटा-फट आईए करते हुए ठीक हैं देखेगा पहला सवाल है देहां जो समझेगा और साथ-साथ करने की कौशिश कीजिएगा बिटाओ पहला सवाल जो है हमारा वो है किता है इफ A plus में B plus में C which equal to 0 now find the value of A upon B plus C ठीक है B upon C plus A C upon A plus B then into में A upon B plus C B upon C plus A C upon A plus B and then options है बिटा 0 1 minus 9 and 9 ठीक है चलिए फटाफट कीजिए बिटा फटाफट आओ बिटा question को करके दिखाओ देको आज हमना बहुत अच्छे-चे questions करने वाले हैं और मैं उमीद रखता हूं कि आप सभी लोग मेरे साथ आज एंड तक जुड़े रहेंगे बहुत सार इच्छे-चे-चे questions हम लोग आज करने वाले हैं ठीक है नाव एपोन माइनस से वी गेट माइनस का वन ऐसे ही सिमिलरली यहां से माइनस का भी आ सकती है तो माइनस का वन माइनस का सी देन माइनस का वन सिमिलरली सेम यहां से बिटा आपके पास वैलू आ सकती है हमने सेम यह लिखी है वैसे तो यह माइनस का वन एक मिन रुकिएगा मैं इसको हटाता हूँ ठीक है actual में question में value ऐसे लिखी होगी कि A plus B upon में C B plus C upon में A similarly C plus में A upon में B actually ये question है ठीक है न तो हाँ बिलकुल सही answer आया कुछ बच्चों का 9 is the right answer तो similarly यहाँ से यही value उस तरीके से minus 1 minus 1 convert होगी then minus का 3 into में minus का 3 and now the answer is what 9 ठीक है तो हमारा 9 correct answer यह तो एक different way हुआ चलो एक वे और देखते हैं बिटा ठीक है हम लोग एक वे और देखते हैं आईएगा next method देखिएगा आप लोग value भी put कर सकते हैं अगर मैं यहाँ पर दो बाते आती है mind में कई बारी जब हम value put करते हैं तो सब बच्चे आज एक बात ध्यान से देखिएगा हमारे पास एक concern होता है हम लोग क्या करते हैं ध्यान से देखना कि हम लोग इसको consider कर लेता है जीरो चलो अगर c की value जीरो ले ली तो हमारे पास एक value आएगी one और एक value आएगी minus one जो कि यहाँ possible नहीं है यह ध्यान रखिएगा क्योंकि हम कभी भी कोई ऐसी value substitute नहीं करेंगे बिटा बिल्कुल भी ऐसी value substitute नहीं करेंगे जो question को infinite form पर ले जाए that means denominator में 0 की form आ जाए क्योंकि अगर मैं ऐसी value substitute करने बैठूँगा तो कहीं न गई a plus b है और one minus one denominator में 0 होगा जो कि infinite हो जाएगा इसलिए हम लोगों ने यह वाली चीज को अड़ाप्ट करना ही नहीं है हम लोग क्या करेंगे इसमें कि भाई a की value one ले लेंगे अगर value लेकर करना है b की value one ले लेंगे और c की value minus two ले लेंगे अब जब आप ये value substitute करोगे तब भी आपका answer nine आ जाएगा बट still इस question को करने का जो बहतर method था वो वही था बिना substitution आप इसको solve कर लीजिए तो आपका answer nine आ जाएगा और अगर आपको substitute करना भी है तो आप one one and minus two put कीजे जैसे कि मैं करके दिखाता हूँ यह रहा one अब देखे b plus c minus का one b की value है one बेटा c plus a again minus का one similarly c वो है हमारे पास minus का two और one plus one ओजाएगा two एक को ही मैं बता देता हूँ करके देखो यहां से value आई minus का two और यहां से बना minus का one minus का three जब same condition वहां जाएगी तो वहां पर भी minus का three बनेगा और यह value answer आजाएगी nine हमारे पास तो यह बड़ा easy है इसमें ऐसा कुछ था नहीं कोशन में ठीक है चले आगे करते हैं next question करते हैं next question देखिएगा बहुत अच्छा question है यह भी question number two है बिटा देखो ध्यान से कहता है if a plus b plus c equal to zero है find the value of one upon a plus b b plus c one upon b plus c and c plus a one upon c plus a then a plus b now and the options are zero one minus one three चले बई बच्चो फटाफट नमस्कार जैपरकास सुभं भार्दवा जी नमस्ते बेटा राहूल यादा गुट इवनिंग बेटा खन्या गुपता साहब बिल्कुल सही आंसर है आपका स्वारो का भी सही था सोनु का भी सही था जैपरकास का भी सही था स्वारो रहिला का ठीक है सबको बहुत बहुत प्रनाम बिटा चलो question करो question number second है ठीक है मैं कोशिच करूँगा next class से आप लोगों के लिए PPT पर ही मैं काम करूँ ताकि question लिखने का समय आप लोगों का बच जाएगा ठीक है yes जैपरकास का आंसर आया है जीरो और जीरो जो है वो बिल्कुल ही सही आंसर है आईए हम लोग आंसर को चेक करते हैं देखेगा बेटा इजी है आंसर चेक करना देखो बेसिक आप वैल्यू सब्टिटूट ना करो बिना उसके भी आप आंसर देना चाहते हो तो आप आंसर दे सकते हो आप यहां से जब LCM लेंगे तो बच्चो आपका LCM आएगा A प्लस B B प्लस C और C प्लस A अब सुनना यहां से A B B C के बाद C A आएगा यहां A B आएगा और वहां B C आएगा तो दो आगे आजाएगा आपके पास क्या आएगा A A प्लस B प्लस में C Is that clear बेटा तो A प्लस B प्लस C की वैल्यू आपके पास already 0 है और that means 0 अपॉन कुछ भी हो आंसर 0 ही रहता है तो इसका भी आंसर क्या रहा 0 अब अगर सेम वैल्यू की बात आए तो हमारे दिमाग के सबसे पहले जाते हैं कि इसको 0 पुट कर लो हम जैसे ही इसको 0 पुट करते हैं तो A की वैल्यू 1 और B की वैल्यू माइनस 1 पर आ जाती है बट हमने जैसे ही देखा यहाँ पर A प्लस B है यहाँ पर A प्लस B है और A प्लस B होगा 0 तो 1 something upon 0 is what infinite होता है तो हम लोग ऐसी वैल्यू लेंगे ही नहीं कि जिससे पूरा का पूरा concern मेरा infinite ह हो जाए तो ऐसी situations में यह वैल्यू possible ही नहीं होती है अब आपको अगर वैल्यू substitute करनी भी है तो आपके पास A की best जरिया है A की वैल्यू 1 आप B की वैल्यू 1 और आप C की वैल्यू माइनस 2 पूट करेंगे तो आपका answer 0 easily आ सकता है ठीक है और वैसे यह question बिना वैल्यू नेक्स्ट करते हैं हाम होई हेलो बिटा अगला question देखेगा भई बहुत अच्छा question है यह भी question यह कहता है question number third आज की class का if a plus b plus c equal to 0 है now भई देखो easy easy से question भी लूँगा और tough भी लूँगा बट starting जो होगी वो हमेशा basic से ही होगी अब कोई बच्चा अगर यह सोचकर बैठा है कि एकदम पहाड़ पर चड़ा दूँ तो यार मैं बिल्कुल simple simple तरीके से धीरे धीरे आगे चलने की कोशिश करूँगा ताकि जितने भी बच्चे हैं उन्स सब को समझा सके now जड़ा answer दीजिएगा इस question का देन आपके पास option है 0 3 minus का 3 and 3 a b c चले answer दीजिएगा फटा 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 आंसर दीजिएगा बिटा फटा फटा ट्राइगरो यार ऐसे मत बैठो जल्दी जल्दी देखो फटा फटा फट फटा फट फटा फट फट है शिंबल्स एकोशन है एप्लास ब्स प्लस जीड जीरो है वी निट तो सीधा पता है a plus b plus c क्या है 0 यहां ले आओ जैसे यहां लेकर आए यह 0 हुआ और यहां से हमने minus का comment ले लिया हमारे पास आया a cube plus b cube plus c cube और oblique में था a plus b plus c आपने second वीडियो में first वीडियो में देख लिया होगा कि हमने ऐसे questions किये थे कि मेरे बैचो a plus b plus c अगर 0 होता है तो बिटा a cube plus b cube plus c cube की value 3 a b c होता है इस बात को आप याद रख सकते हैं किस तरह से कि when जब किनी भी तीन संख्याओं का जोड 0 होता है किनी भी तीन संख्याओं का जोड 0 होता है तो उनके sum का cube उनही के multiple का 3 times होता है तो यहां से आया minus का 3 a b c और बेटा नीचे भी value है a b c तो आप देखेंगे कि हमारे पास a b c से a b c cancel हुआ तो finally answer आया minus का 3 and then minus का 3 is the right answer minus का 3 is the right answer ठीक है ना good evening बेटा चलिए भई बच्चो आगे चलते हैं ठीक है next question पर आते हैं देखिए यह बड़े selected questions हैं जो आप लोगों के exams में आए हुए है और सारे के सारे questions previous year से formed है बेटा question number 4 देखते हैं कहता है if a plus b plus c equal to है 0 equal to है 0 और आपको जो value find करनी है वो find करनी है a plus b minus c का whole square b plus c minus a का whole square plus में c plus में a minus b का whole square और विच दिस ठीक है अनदर options है बेटा 0 8 a b c 4 times a square plus में b square plus में c square and then four times a b plus में b c plus में c a चलिए कई answer दीजिए फटा फट बहुत अच्छा question है करके दिखाओ दो तरीके से question हो सकता है दोनो method बड़े easy है ठीक है ना चलिए आप लोगों की turn है कर दो यार फटाफट फिर मैं कराता हूँ आपको ठीक है चलिए मैं start करा रहा हूँ और मैं आप लोगों इस उमीद करता हूँ कि आप लोगों में से कुछ बच्चों ने answer निकाला होगा proper answer type ना कर सको न तो A, B, C, D में option पर answer दे देना ठीक है चलो मैं कराता हूँ सबसे पहला जरूरी नहीं है कि हर question को आप value substitution से कर सको ठीक है आप लोग easily इसको solve कर सकते और ये बहुत easy question है आच्छा answer आया है सौरव रोहिला का option C option C, ठीक है जैपरकास का C संसार वर्मा जी का 0 भासकर मुखर जी का point C answer है good, good, good जैइद मंसूरी C option है चलो हम बताते हैं ध्यान चे सुनो बहुत easy concept है really में कुछ मत करो A plus B plus A plus B की value ठालो वहां से minus का C अब minus का C और minus का C minus का 2C का whole square plus B plus C की value उठाएंगे उदर लेकर जाएंगे minus का A minus का 2A का whole square ऐसे ही मेरे बच्चो C plus A की value आएगी minus B then minus 2B का whole square जब सब को open करेंगे हर एक में 4 आएगा और answer होगा A square plus में B square plus में C square that means this one is the right answer चलो एक मेतड और देखते हैं क्या ये substitution से भी हो सकता है हाँ हो सकता है देखो यहाँ पर कोई भी चीज fraction में नहीं है और जब fraction में नहीं होती तो हम अपनी मर्जी से value substitute कर सकते हैं 0 को अराम से हमने माना A plus B बिटब अराम से समझना बड़े अराम से पढ़ा रहा हूँ ये है हमने क्या किया इसको 0 मान लिया C को 0 ले लिया भई बच्चों तो A की value 1 और B की value हमने लिए minus की 1 अब हम लोग put कर देते हैं कुछ problem है ही नहीं A plus B 1 minus 1 0 और 0 minus 0 that means यहां से एक value तो आई 0 आजाओ भी आगे B plus C B में C जोड़ा minus का 1 A minus 1 minus 1 minus 1 minus 2 2 का square हुआ 4 हम आगे गए C plus A 1 minus minus plus 1 और 1 2 2 का square 4 now value आगई 8 ठीक है अब यहां से यही एक option है जो आपको right answer दे देगी 8 कई बारी बच्चा क्या करता है गलती करता है ठीक है ना गलती करता है वो क्या करता है 8 देखकर C दा answer लगाता है 8 पर आपने C को 0 लिया है ना जब आप यहां put करोगे तो यह तो 0 हो जाएगा तो देखो 0 option बन नहीं सकती ठीक है यह possible नहीं क्योंकि यह भी 0 आएगा आप जब इसको check करते हो तो इतमों भी check करा देता हूँ मैं ठीक है तो now हमारी जो option है मेरे बच्चे वो है C option is the right option चलिए आगे बढ़ते हैं ओके अभी से एक जैन स्वागत है आपका बेटा बहुत बहुत धन्यवाद मेरे बच्चे यहां देखना टाइम पूरा है मेरे बस तो यहां बहुत चीज़े नई सीखनों को मिलेगी क्योंकि जब हम offline होते हैं हमारे बस limited hours होते हैं जिन से उपर जाना allowed ही नहीं होता क्या करें फश जाते हैं बई मजबूरी है हमारी ठीक है आईए question देख रहा हूँ find the value of x raise to power a plus x raise to power minus b plus 1 similarly मैंने कहा आपसे कि x raise to power b plus x raise to power minus का c plus का 1 1 upon x raise to power c plus x raise to power minus का a plus का 1 and then options हैं आपके पास 0, 1, x, a, b और c चलिए यह आपके पास options है बेटे ठीक है विकास खत्री आपका भी स्वागत है मेरे बच्चे kdum55 ओके सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो आपका paid course है क्या math का बेटे अभी तो देखो trigonometry बिल्कुल free of cost मिल रही है आपको द्यान रखना अगर उसकी पहली वीडियो से आप पढ़ना स्टार्ट करोगे ना मैं चैप्टर बता देता हूं नंबर सिस्टम आपका बिल्कुल free of cost मिला है सारी वीडियो डली हुई है प्ले लिस्ट में जाकर देखना trigonometry की वीडियो पांच वीडियो अल्मोस ढ़ल चुकी है एक वीडियो कल ठेलेगी ठीक है और algebra मैं पढ़ा रहा हूं आपके पास area related to circle की भी complete वीडियो है आप उसको भी पढ़ना बाकी paid course के बारे में अभी हम discuss ही नहीं कर रहे हैं अभी हम आप लोगों को proper पढ़ा रहे हैं बिना पैसे के पढ़ो यार कौन कह रहा है पैसा दो आओ आंसर देते हैं कुछ मत करो बहुत असान है एक बारी बस अपने आप को देखो क्या मैं ए बी सी तीनों को जीरो मान सकता हूँ बिलकुल मान सकता हूँ कोई मना नहीं है क्योंकि कहीं पर भी जीरो रखने पर infinite नहीं बन रहा और जिसकी पावर जीरो होती है उसकी value 1 होती है तो एक बटा 3 अगले से भी एक बटा 3 अगले में भी भाई एक बटा 3 और एक तिहाई एक तिहाई को जोड़ोगे तो तीन बटे में तीन और आपने जैसे ही इसको काटा आपका आंसर क्या मिला वन तो वन जो है मेरे बच्चे वो आप लोगों का राइट आंसर है ठीक है बेटा चले आगे चलिए नहीं भाई जीरो आंसर नहीं आएगा रहूल एक आएगा आंसर ठीक है चलो नेक्स्ट बढ जीद रखता हूं की सब अलोग आप करके दिखा सकते हैं सीधा सवाल ठीक है नो बक्वास पहला वन अपॉन वन प्लस पी ए माइनस बी प्लस पी सी माइनस बी वन अपॉन यह सारे प्रीविश एर के कोशन से हैं बड़े तसलिश से सलेक्ट करें अब यह बैट कर ताकि तुम्हें प्रीविश एर पे एक कंसेप्ट बुरा बता सकूं कि इस कंसेप्ट पे से इतने सारे कोशन प्रीविश एर में आए हुए हैं चलो बए देखो बड़े दिहान से वन प्लस पी ए माइनस सी पी बी माइनस सी सवाल आया यह कहता है आंसर है 3 9 1 upon 3 and then 1 now which one of the right answer now which one of the right answer फड़ावड बड़ावड आंसर चाहिए भई मुझे थोड़ी से तब्यत खराब चल रही है इसलिए ना आ नहीं पा रहा हूं और अभी भी सच बता रहा हूं पैर पर पूरी तरह से बेंडेज मैंड के पढ़ा रहा हूं क्योंकि पैर नीचे से मास फटा हुए बट स्टिल तुम्हारे लिए मैं आया हूं मेरे पास विकास तो की आंसर है आया कैसे आउट ढूंडते हैं चलो कुछ मत करो या तो ऐसा इदे को एक एग्जामपल देता हूं मैं मैं वैसे सीधा सीधा पहले ऐसा करो कुछ को मत करो A को B और C को इक्वल मान लो बिलकुल मान सकते हो आप जैसे इक्वल माना ये पाउर बनेगी जीरो तो य यह वं थर आएगा यह वं थर आएगा यह वं थर आएगा और दुटर नस र गर्रांश कितना हो और और अगर basicаш करना हो तो वह कैसे करते हं उँट speaking अप इस वैल्यू को जब आप ब्रेक करेंगे तो P raise to power A P raise to power B ऐसे यहाँ पर मेरे भाई P raise to power C और P raise to power B आएगा अब सुनो जब यह P उपर चला जाएगा LCM लेने के बाद तो पहले केस में P raise to power B आया और जो डिनॉमेटर में value बन रही है परे भाई P raise to power A P raise to power B और P raise to power C ऐसा ही सुनेगा जान्स यह जो value है यह same इदर आएगी और यह same इदर आएगी ठीक है उपर आएगा P raise to power A और यहाँ आएगा P raise to power C और जब आप LCM लेकर इने जोड़ दोगे ठीक है ना तो same value आजएगी तो value कड़ जाएगी तो better है कि अब क्या करो A equal B equal C माल लो तो आकि आपका answer सीधा power से ही solve हो जाएगे चली हम next करते हैं ठीक है अराम से note करते हैं रहना बाद में आप लोग चेक करोगे जब पढ़ोगे चलीए भई next पढ़ते हैं और कुछ questions है इस type पर मैं दो तिन questions लिखता हूँ चलो एक बड़ी अब मैंने कहा if A plus B plus C equal to है 0 और मैं आप से कहता हूँ कि भाई find the value of 1 upon A square plus B square minus C square plus 1 upon B square plus C square minus A square plus C square plus A square minus B square and then आपकी जो options है guys वो है 1, 0, minus 1 and 3 चले solve किजिए आपसे maths की एक ऐसी वीडियो बनाओ जो basic इंचार दिन के अंदर आपको एक ऐसी वीडियो जुरूरी मिल जाएगी ठीक है चलो बैटेक question करके देखो एक बारी यह भी अच्छा question आया हुआ कोशन एक्जाम में बिल्कुल आया हुआ question है वो चीज बिल्कुल भी नहीं पढ़ा रहा हुँ जो नहीं आए गई या जो नहीं आई यह बेफाल्टू की चीज़े नहीं पढ़ा हुआ पढ़ाने में इतनी चीज़े हैं इतनी चीज़े हैं कि एलजब्रा को आप सात्वे आफसान पर ले जाओ तो अपने लेवल से पूठ करते हैं पूठ रहा हूं कि लडार bail को जीरो अगर पूठ करता हूं और दो 200 को ایک को वन और माम माइनस वन पूठ करता हूं तो मेरे सब प्रॉब्लम आने के चांसे हैं या नहीं वो मैं यहां से चेक कर आता हूँ देखो जब आप C को 0 पुट कर दोगे तो 1 का स्क्वेर 1 होगा और माइनस 1 का स्क्वेर भी 1 होगा और यह 1 से 1 कटेगा तो हमारे पास C equal to 0 B equal to 1 A equal to minus 1 put नहीं हो सकता उस case के लावा हम value जो put करते हैं मेरे भाई सबसे easy फिर A की value 1 B की value 1 और मेरे बच्चो C की value minus 2 आप put करो और आपका answer आजाएगा output करते हैं now 1 का square 1 1 का square 1 minus 2 का square 4 plus आगे आओ बेटा भाई 1 का square 1 minus 2 का square plus का 4 और ये रहा minus का 1 आगे देखो बेटे C का square 4 1 का square 1 minus 1 का square 1 बस आजीर जब आप इससे check करेंगे तो आपको मिलेगा minus का half आपको यहाँ मिला minus 1 upon 2 आपको यहाँ मिला 1 upon 4 आपको यहाँ मिला 1 upon 4 easy है चवन्नी और चवन्नी अठन्नी और अठन्नी घटा अठन्नी होता है 0 तो answer आया बचो 0 मेरा answer जो आया वो क्या आया 0 now 0 is the right answer 0 is the right answer ठीके बिटे समझा रहे है बचो चलो आगे चले next मजा रहे है बई चलो आगे चलते हैं देखेगा ध्यान से देखना अगला question भी 2017 CGL का question है ध्यान से सुनिएगा question है if a plus b plus c equal to 0 है कहता है find the value of a square plus into my b square now b square into my c square c square into my a square oblique a raise to power 4 b raise to power 4 c raise to power 4 चले आंसर options हैं आपके पास one zero one by two three by four चले आंसर दीजिए sorry आंसर दीजिए बटा easy है यार ज्याद़ टफ नहीं है आप आंसर दोगे तो आंसर आएगा जरूर चलो देखेगा द्यान से आप अपट कर सकते हो बहुत आराम से c की value 0 b की value फिर बनेगी minus का 1 और a की value बनेगी 1 ठीक है आओ 1 का square 1 1 का square 1 1 into 1 is 1 0 0 देखो कितना असान है कुछ करना थोड़ना पड़ा है 1 raise to power 4 1 minus 1 raise to power 4 1 और c के place पर 0 finally answer is what 1 upon 2 और ये रहा आपका answer हो गया question solve देखो कितना easy question है ठीक है भई देखो आप खुद देखो कितना easy question है अच्छा परदीब कुमार speed slow है या तेज है दोनों लिक खाली speed से समझने आएगा मेरे को ठीक है सुमित कुमार answer ये है बटा देखो सुनू a plus b plus c 0 है और c की value हम 0 put करेंगे b की value minus 1 put करेंगे ठीक है हम लोग value put करेंगे ना तो a की value हम लोग 1 put करेंगे 0 ऐसी c की value 0 b की value minus 1 और a की value जब आप 1 put करोगे तब हमारे पास easily answer आजाएगा भाई slow बहुत खतम बालग भी है भाई मेरे पास उनको भी देखना नहीं सर मैं light कर रहा हूँ वाली उपर वाली तो मेरे को उनका भी ख्याल रखना भाई थोड़ा सा थोड़ा सा धारियर रख लो या प्लीज ठीक है चलिए next question करते है कहता है दो question दोगा यहां पर तुम्हें करने के लिए और दोनों same आप दोनों easily कर सकते हो a प्लस b प्लस c आपके सामने 0 है सवाल आप से करता है कि भाई find the value of two thousand seventeen cpo a square plus b square plus c square upon b ka square minus a c ठीक है मेरे बच्चों options मैं यहां लिख देता हूँ मेरे भाई 0 one two three similarly a question और यहां दे देता हूँ ठीक है दोनों कर देना कहता है if a प्लस b प्लस c जो है वो जीरो है और आपको find करना है a square minus में b c b square minus में c a और देन options है 0 जीरो वान टू ठीक चलो फटाफट कर दो ठीक है अब फटाफट करो ठीक है पिटे राइट साइट से लिखना शुरू कर दो है चलो आप देखो एक बारी मैं वैसे लिख दूँ अभी तुमारी सारी बाते सिराखों पर है बिलकुल a to z जो चाहो वो बोलो वो मैं करने के लिए रैडी हूं बस मुझे तुम्हारा रिजल्ट चाहिए और कुछ भी नहीं आंसर दो फटा फट दोनों कोश्चन का वैली सब्टिटूट करतो जो सिखाई है बस वैली सब्टिटूट करने पर यह ध्यान रखना देखो वैज़ा तो स्वाल हो सकता है बट वैली जब सब्ट करो ना सबसे बेस रहता है अबस यह वहां मत पुट करना जा फ्रैक्षनल की टरम्ट हो या वन अपन जीरो बन जाए और जब बन रहा हो तो वहां पर बच्चों वन वन और माइनस टू पुट कर लेना सिंपल सा कि ठीक है चलिए चलिए थैंकियू बेटा चलिए बाकी बच्चे भी निकालो आंसर y decir है यार इजिए चले मैं करा हूं है करें चलो देखो चली आईए Rebecca अब देखो करना क्या है सी को 0 ले लो जब आप सी को 0 लेते हो ना तो फस जाते हो अगर मैंने सी को 0 लिए तो आप लोगों को लगता कि फूरा 0 हो जाएगा अरे नहीं सी को 0 ले लिया तो यह तो पूरा factor 0 हुआ ना तो 1 का लोजिक ही नहीं रहा तो अपले सकते हो आराम से B को माइनस 1 लो A को 1 ले लो हो गया question solve बात खतम 1 का square 1 बिटा ये भी रहा मेरे बचो 1 और ये रहा 0 नीचे आ जाओ भाई मेरे माइनस 1 का square माइनस 1 और 0 finally answer जो आया वो 2 आया now 2 is the right answer खतम question बोलो इसमें क्या करने की ज़रूत है ठीक है अगला question भी same है भाई तो A 1 B आपका माइनस 1 C आपका 0 है तो बेटे 1 आपने यहां लिख दिया और यह 0 हो गया ऐसे माइनस 1 का square 1 होता है बेटा और यह 0 होई जाएगा और 1 upon 1 the answer is what one easy भाई बिलकुल easy है नितिन थोड़ा सा ध्यान से देखो बेटे बच्चे आंसर देखने के लिए ठीक है ना चलिए आगे चलते हैं चलिए अगला question देख रहा हूँ question बहुत easy easy है और सारे previous year में आई वे questions हैं सारे के सारे इन्हें एक बारी note कर लेना एक साथ क्योंकि कि CB book में चाहे आप जिस मर्जी की बुक ले लो यह सारे question एक साथ नहीं मिल सकते बज़िये ध्यान रखना कि कहता है find a square plus में मेरे बच्चे भाई B square c square का whole square ठीक है now the value है आपको find out जो करनी है a square b square b square c square और c square a square then आपके बास option है एक दो तीन चार چले फटा फटfonवान दीजिये बात राहुल सोनू राहुल राजपूर सतेंद्र कुमार पर्दीप kupार रामा अनुज आर्जू दिवेदी राहुल राजपूरसुरस प्रदीप परदीप चार आंसर बिल्कुल सही आंसर दिया है परदीप ने चार और सबसे पहले आंसर देने वाले बने हैं भाई या परदीप जी चलिए करा कैसे है कुछ नहीं करना सिरफ वैलिव पुट करनी और आंसर आ जाना है मैंने बहुत इजी तरीका बताया है C को 0 ले लो C 0 है तो B होगा माइनस का 1 और A होगा 1 ठीक है हो गया देखो बड़े ध्यान से 1 का स्केर 1 का स्केर 1 माइनस 1 का स्केर 1 और ये 0 है ओबलिक A स्केर इंटू B स्केर that means 1 स्केर इंटू माइनस 1 का स्केर हुआ 1 आगे दोनों में C है तो C की जंगे आ जाएगा आपके पास 0 और इसके उपर whole स्केर है तो जब आप यहां से चेक करोगे 1 प्लस 1 का स्केर हुआ 2 का स्केर मतलब 4 divide by 1 that means आपका जो answer है वो correct answer है 4 4 is the right answer ठीके पेटे चलें आगे बच्चों आई आगे चलते हैं देखिएगा बड़े ध्यान से next question अगला question भी बहुत easy है बेटा देखो कहता है if a plus b plus c equal to 0 now find a square upon में 2a square plus में bc b square 2b square plus में a c by c square upon में 2c square plus में a b और यह आपको अपना answer देना है ठीक है और जो आपके पास options दे रहा हूँ वो ध्यान से देखना 0 है 1 है a plus b plus c है ठीक है और आपके पास एक answer है 3 है चले गईज आंसर दीजिए फटा फट a plus b plus c बचे 0 है और आपको जो value निकालनी है वो a square upon में 2a square plus में bc प्लस में फटा फट निकालो answer देखता हूँ कितरे बच्चे इसको सोल करते हैं चले एक बच्चे का answer आया है one रामा अनुज का answer आया है one बाकी बच्चे तो चली आईए देखते हैं बटा होगा कैसे सोल easy है यार ज्यादा tough नहीं है देखो आप बड़े अराम से sorry कर सकते हो इन questions को बटे क्या करना है c को 0 लेना है ध्यान से समझना है easy है आप b को minus one और आपने a को ले लेना है one जब आप put करते हैं तो यह आएगा one और देखो twice of a square that mean half और bc के साथ 0 आ रहा है मैं लिख देता हूँ plus b का square है one twice of b square का मतलब हुआ two into one का square one plus में a c मतलब 0 अब third में क्या है भाई c पर ही 0 है अब नीचे जाए कुछ भी हो doesn't matter उससे कोई मतलब भी नहीं बनता ठीक है ना वो 0 minus 1 होगा वो 0 ही होगा तो आपने देखा बेटा यहां से half आया और आपने देखा मेरे बच्चों यहां से भी half आया और half में जब आप half add करते हैं तो आपकी value 1 आती है और यह आपका answer है वो बैठा ठीक है यस एक हरीज हनीश नीशू रामा अनुज वन परदीब कुमार कमला सोनु कुमार ध्यान से पढ़ना सीको ध्यान से अब चलेगा एक question और देखिएगा important question है यह ध्यान रखना बस अब जो लिखवा रहा हूं सवाल आया कहता है if a b plus में b c plus c a equal to है 0 find the value of a square minus b c plus b square minus c a plus 1 upon c square minus a b कैस चले मैं उमीद रखता हूं कि आप लोग मुझे answer इसका देंगे ठीक है answer आप लोग देंगे मैं options लिख देता हूं good evening देखो बैई जब कभी भी आपके सामने ये situation आ जाए तो उसको handle करने का जो best तरीका है वो बता रहा हूं पहले तो मैं इसको basic से solve कर रहा हूं आप लोगों के लिए कि आप लोग ऐसा कर सकते हो सुनिएगा एक बारी ये one है ध्यान से देखना दो तरीके से कर सकते हैं अगर मैं इस minus bc को यहां से उठा कर वहां ले जाओं तो आपके पास minus bc की value आईगी a b plus में c a तो आप लोग यहां लिखिएगा a का square minus a b plus में a c ऐसे ही मेरे भाई जब मैं minus के c a को वहां लेके जाओंगा तो यहां b का square तो यहां a b plus में bc आएगा ऐसी ही जब मैं यहां बात करूंगा तो बेटा c का square plus में bc plus में a c ठीक है बेटा यही आएगा अब क्या होगा अगर मैं यहां से a कोमा ले लो तो यह bracket में बचेगा a plus b plus में c ऐसी ही देखो मैं बिल्कुल basic से भी एक एक चीज़े सिखा रहूं ऐसा नहीं कि सीधा value पुट करो और answer निकालना मैं आपको बता रहूं मैं आपको दोनों तीनों method बता देता हूँ तो यहां से आपके पास आएगा b plus में a plus में c आप जब यहां देखेंगे तो आपके पास यहां से आप c कॉमा ले लीजिएगा तो यह आएगा आएगा आपके पास c plus में b और plus में a आएगा अब आप जब इसका lcm लेंगे तो lcm आएगा a b c और bracket close a plus b plus c तब a हटा तो उपर आया b c b हटा तो उपर आया a c c हटा तो उपर आया a b और आप जानते हो इसकी value 0 है और 0 upon something is what 0 now the answer is what 0 is the right answer बट जरूरी नहीं है आप इतना दिमाख लगाओ आप इसको बड़ा simple सा भी solve कर सकते हो बहुत simple सा भी आप इसको solve कर सकते हो ठीक है वो कैसे करना है आईए मेरी बच्चों क्या करना है देखो मैं बड़े अराम से एक चीज़ बताऊंगा देखो करो क्या आपके पास है क्या अगला question बहुत important होगा a को 1 और b को भी 1 पुट कर दो तो यह आएगा आपके पास 1 plus में c plus में c और equal to 0 तो आपने देखोगे आपके पास c की value जो आएगी वो आएगी minus का minus का 1 upon में 2 आएगी ठीक है but fractional value लेना थोड़ा सा tricky पड़ जाएगा तो हम क्या करते है fraction हटाते है fraction हटाने का असान सा तरीका यह हटाने के लिए 2 से गुना कराना तो सब को ही 2 से गुना करा दो 2 2 और minus का 1 अब अब यह value substitute कर दोगे तो भी आपका answer आजाएगा तो भी easy answer निकालना कोई tough नहीं है मेरे भाई देखो 1 upon में देखो 2 का square 4 देख लियां अब यह रहा minus b into c minus का 2 minus minus plus 2 एकम दो आजाओ भाई 1 upon b का square 2 का square 4 ठीक है a into c minus minus plus 2 आगे वो कहता है 1 upon में c का square c है 1 1 का square 1 और 2 दोनी 4 और minus का 4 आप देखिएगा मेरे बच्चो 1 upon 6 1 upon 6 minus 1 upon 3 जब आप सब को add करोगे तो यहां से प्लस का 1 upon 3 और minus का 1 upon 3 आपको मिल जाएगा जीलो आपके पस alternative ways है अब जैसे अमर्जी solve कर सकते हैं यह आपके उपर depend करता है ठीक है चली हम आगे चलते हैं एक question और कराता हूँ और द्यान से समझेगा ठीक है द्यान से समझेगा कि वो आपसे एक बात और पूछ सकता है वो आपसे कह सकता है कि find a square a square minus bc वो आपसे यह भी पूछ सकता है find इस तरीके से b square b square minus में c a कह सकता है c square upon में c square minus में a b now I hope आप लोग answer दे सकते हैं कीजिए ब answer कीजिए फटा फट option दे देता हूँ मैं आप लोगों को same options है zero one two three चलो यह question करके दिखाओ यह आपकी बारिया चली कर दो फटा फट important question से बिटा करके दिखाओ yes a b plus में b c plus में c a equal to zero है we need to find the value of a square upon a square minus b c b square upon में b square minus में b c c square upon में c square minus में a b फटा फट गाईस come on ya इतना समय मत वेस्ट करो फटा फटा आँसा निकालो yes देखते हैं किने बच्चे आंसर निकालते है अर्पित चोहान आंसर दो ठीक है let's check करेंगे बिटा आगे और निकालो और बच्चे देखो कौन को निकाल सकते है तुमारे लिए ही बैठा हूँ वेट कर रहा हूँ उमीद कर रहा हूँ आप लोग को यह बच्चा आंसर दे इसका आईए मैं कराता हूँ easy है ज्यादा tough मत बनाना question को बहुत easy है देखो आप लोग वही a को 2 b को भी 2 और आप लोगों ने देखा होगा c को हम लोग minus का 1 लेंगे और यहाँ put करते हैं आईए 1 a का square देखो 4 नीचे आया मेरे बच्चो 4 plus में 2 similarly b का square 4 और 4 और यहाँ plus का 2 c का square तो यह plus ही रहेगा बट यह 1 हो जाएगा और c का square 1 और minus का 4 minus का 4 ठीक है हाँ लक्षे का answer अब सही आया है answer एक निकले का a p का भी answer बिल्कुल ठीक है नितिन को स्वामी प्लिस करेक्ट और answer हाँ हमेशा a b c कोई लेट करना होगा क्योंकि दे भी a b c रखेना है मेरे बच्चे और किसको लेट करोगे आप यह बताओ ठीक है पी क्यू आर तो है यह नहीं जिसको हम लेट पूट करेंगे ठीक है अब यहाँ देखोगे आप यहां आपने चेक किया तो यह वैलू आई टू बाई थ्री यहां आप चेक करोगे तो यह वैलू आएगी टू बाई थ्री आप जब करता हूं इस कोश्चन का जवाब आप सभी लोग दे पाएंगे चले चले कोश्चन देखिएगा कि कहता है कि कि इफ A B प्लस B C प्लस C A इक्वल है A इंटो B इंटो C A इंटो B इंटो C ठीक है आपको फाइंड करना है और सोत समझ के दिमाग लगा के सोल करना कहता है B प्लस C ओबलिक B C ब्रैकेट क्लोज A माइनस वन प्लस में A प्लस C और तुक्य में आंसर मत देना क्योंकि तुक्य का आंसर गलत होगा ये भी बता देता हूं A प्लस B ओबलिक में A बी और ब्रैकेट में है C माइनस वन और जो आप्शन है न भाई वो हैं 0 1 माइनस 1 और एक ओप्शन है माइनस का 3 बाई 2 ठीक है माइनस का 3 बाई 2 चलो करके दिखा दो इस कोश्चन को और ये रियल में बहुत इम्मोर्डन कोश्चन है भाई या बच्छो करिएगा जल्दी जल्दी करो कीजिए स्वाल और टाइम देखना जरूर्ण फटाफट आओ फटाफट आओ टाइम लग रहा होगा आई नो देट बिलकुल लगेगा अच्छा कोश्चन है लक्षे धवन माइनस वन ठीक है रामा अनुसर का अंसर आया है वन चलिए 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 बाकी बच्चे अरे भाई क्यों कहां सांत होगे बटा बच्चो करो तो सही ट्राइए फटा-फट देखो अच्छा कोश्चन है चलिए आईए मैं बताता हूं ट्रिग्नोमेट्री क्लास कब है कल है क्लास कल साढ़े पांच बजए ट्रिग्नोमेट्री की वीडियो आएगी बटा ट्रिग्नोमेट्री की पढ़ाई है एक भी चीज नहीं छोड़ी है जितना ट्रिग्नोमेट्री की उकात है उतना पढ़ाया है मैंने उसमें अभी रेगुलर प्टवर कला जाएक वीडियो आपके पास ठीक है चलो बटाउ करा तो इस क्या है अगर आप वैल्यू पूट कर कर देखना चाहते हो तो आप वैल्यू पूट करके चेक कर लो एक बारी कि आपकी वैल्यू ऐसे सब्टिटूट हो पाएंगी कि जो एंटू बी इंटू सी के एकोल वी बनती है और इन कंशन में हमने आपको बताया था कि आप गर-गर वैल्यू पूट करते हो तो जो बेस्ट कनवर्शन रहता है मेरे भाई वो रहता है एकी वैल्यू दो बी की वैल्यू दो और सी की वैल्यू माइनस वन अगर मैं ऐसा यहाँ पूट करके देखता हूँ तो मेरे पास वैल्यू आती है चार फिर आती है माइनस का दो फिर यहाँ भी आती है माइनस का दो तो यह यह तो बन गई 0 यार प्रंफु दो गुना में माइनस 1 यार यह तो जीरो नहीं है तो जब यह जीरो ही नहीं है तो हम अपना दिमाग ज़्यादा यूज़ करने की जरूत भी नहीं समझते ठीक है ना? तो हम लोगों ने क्या किया? इसको सॉल किया देखो क्या करो इन दोनों को आप यहां रख लो ठीक है? इन दोनों को आप यहां रख लो और इन दोनों मेंसे आप क्या कीजिएगा A कॉमन लीजिएगा जैसे आपने A कॉमन लिया आपके पास वैल्यू आगई B प्लस C और इस वैल्यू को उठा कर आप यहां ले जाओ जब आप वहां लेकर जाओगे तो वहां से जब आप BC कॉमन लोगे तो आप देख पाओगे कि आपको A-1 मिलेगा I hope आपको यह दिखाई दे रहा होगा ठीक है मैं राम से लिख देता हूँ माइनस का 1 यह मिलेगा अब आपको चेक करो जो चीज हमें चाहिए थी हमें यह चाहिए था क्या यह मुझे मिल रहा है नहीं मिल रहा है होगे हाँ सर बिलकुल मिल रहा है तो कैसे मिल रहा है देखो हमने लिया भाई B प्लस C और पेटाई इस पूरे को डिनोमेटर में लिया आए हम B C और A माइनस में 1 लिया आए हम और हम जब इक्वल में गए तो A को डिनोमेटर में लिया गया हम आपने देखा कि मेरे बच्चो की यहां से वैलू आई वन अपॉन ए तो यहां से क्या आएगी वन अपॉन बी दियान से देखना बेटा वन अपॉन ए तो यहां से क्या आएगी मेरे बच्चो वन अपॉन बी और मेरे भाई यहां से क्या आएगी वैलू हुआ न अपॉन में C अब जब आप इन सभी का LCM धूंडते हैं तो मेरे बेटा LCM ABC आता है तो बच्चो उपर AB प्लस BC प्लस CA की फॉम बनती है और अगर मैं इसको उठा कर इसके नीचे ले जाओं या यह दोनों सेम हैं तो कट कर हमारे पास एक्जेक्ट आंसर क्या आया वन आया और यह important question है मजाग नहीं है यह question यह बहुत अच्छा question है तो इस तरह के questions जो है वो कई बारी एक्जाम में फश जाते हैं रिवाती राजपूत गुड इवनिंग बेटा परदीब कुमार पहले आंसर बन दिया उसके बाद जीरो कर दिया मैंने पहले ही बताया था आंसर तुकों में बिलकुल मत देना बिटें तुकों पर नहीं चलती है अब algebra वो algebra नहीं है कि जो मन किया वो value put किया और आंसर आपने देखा होगा कि मैंने आज ऐसी चीजे पढ़ाई है अब देखो मैंने values बड़ी simple simple नहीं है कि हम उनको put कर सकते almost around हमने 15-16 questions की है आज की class में ठीक हैं और 15-16 questions वही questions हैं जो exam में आए हुए हैं सारे questions previous year में आए थे और मैंने सब को एक साथ collect करके आप लोगों को provide कराया ताकि आप लोग एक ही platform पर एक ही साथ सारी चीजों को अराम से सीख सको ठीक है चलिए वैसे आज की class मजा है आप सभी को एवर comment करके ज़रूर बताओ बिटा मुझे मैं सभी के comment का इंजार ज़रूर करूँगा ठीक है न कि हाँ आपको class कैसी लगी और देखो जैसा कि आज की class हमने देखा हमने एक concept पकड़ा हमने concept पड़ा कि भई की हाँ अब देख लो बिल्कुल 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 हाँ इस बच्चे ने बिल्कुल ठीक बोले है देखो आप substitute कर लो ना देखो substitute करने में problem नहीं है अब मेरी बात को सुनो लक्सर बड़े ध्यान से सुनना बहुत ध्यान से सुनना मैं सिरफ specially आपके लिए बता रहा हूँ यू put a equal to 1 ध्यान से सुनना जब आप a की value 1 यहाँ put करोगे तो 1-1 बेटा क्या बनेगा 0 और मैंने आपको पहले ही बताया था आप ऐसी कोई value put नहीं करेंगे कि जिस से find वाली value पर infinite बन जाए तो अब यह बता वहाँ satisfy कर गई no doubt बट क्या वो कोश्चन के अंदर चल पा रही है कि बताओ आप क्या वो कोश्चन के ऊपर चल पा रही है ठीक है नहीं बेटे माइनस वन क्यूं आएगा वो तो आपने मैंने सुन निकाल दिया ना हाँ बिल्कुल हमेशा value डालने के पीछे नहीं लगे रहना है यार एक बात पता हूं क्या होता है देखो सुनो क्या होता है कि ना हम अपनी value बनाने के लिए अपनी value बनाने के लिए ना इस question को मैं ऐसे कर सकता हूं पांच सेकिंड में इस question को मैं ऐसे कर सकता हूं दो सेकिंड में तीन सेकिंड में ओ भाई आख पलकते भी हो ना जपकते भी हो दो तीन सेकिंड कभ वीते पता भी नहीं चलता है तो पहले तो कि दो seconds में तीन seconds में answer आना, सबसे बड़ी बकवास हैसे, नहीं आता, आप question नहीं पड़ पाते हैं धंक से, अब जिसको answer याद है, वो तो ticker भी देगा, अब जिसको नहीं है, उसे solve करना पड़ता है, तो मैंने आपको आज की लास में ये बताया है कि पूरे के पूरे एलजेबरा को एक ही लाठी से मत हाकने की कोशिश करो कि A को 1 पुट कर दो, B को 1 पुट कर दो, C को माइनस 2 पुट कर दो, हाँ, लक्से धमन बिलकुल भी नहीं होना चाहिए, इन्फाइनाइट नहीं होनी चाहिए, इन्फाइनाइट मेरे बिटा तब ही होगी, जब ऐसी वैल्यू तुम पुट कर दो, कि कोशिशन में ठीक है, लक्से समझ आया है, मज़ा आया आज की किलास में, यह बताओ पहले, ठीक है, देखो, अलग चीज है, बट पढ़ाई अलग चीज है, यह ध्यान रखना, चलो, कुछ चीजे और है, जो बता देता हूं, आज की किलास में, कि जब मैं परसो 5.30 पर आप लोगों के स या, मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूं, कौन क्या कराता है, क्या नहीं कराता है, मैं सिर्फ अपने आपको जानता हूं, मैं क्या पढ़ा रहा हूं, पांच सेकेड में कोशन पढ़ा भी नहीं जा सकता है, बींगा टीचर अलग बात है, क्योंकि मुझे तो प्रैक्टिस ह रटा हुआ है यार बेगा स्टूडेंट को तो देखो ना अब बीइंगा स्टूडेंट तो वह तो नहीं पड़ पाएगा ना बीटा बीइंगा स्टूडेंट तो फश जाएगा चलो अब सुनए मेरी बात next class जब हम आएंगे परसो तो वो सारे previous year के questions और नए questions को लेकर आएंगे जो questions इन forms में आते हैं यह सबसे important form है आप लोगों के exam की x plus 1 upon x अगर यह a है तो वो आप से कुछ भी पूछ सकता है वो आप से पूछ सकता है x upon minus 1 upon x की value क्या है वो आप से पूछ सकता है under the root x minus 1 upon under the root x पूछ सकता है वो आप से पूछ सकता है under the root x 1 plus under the root x उसका जो मन करें वो आप से पूछ सकता है वो आपसे पूछ सकता है x का square plus 1 upon x का square x की cube plus minus और यहां भी plus minus दोनों आ सकते हैं यह निकालिए वो आपसे पूछ सकता है x की power 5 plus minus 1 upon x की power 5 ठीक है x raise to power 5 plus minus 1 upon x raise to power 5 तो मैं उमीद रखता हूँ कि जब मैं ठीक है परसो की क्लास में आप लोगों के सामने आऊंगा साड़े 5 बजे तो मैं इतनी उमीद रखता हूँ कि इस concept के लिए आपको बेसबरी से इंतजार होगा और परसो की क्लास most probably promise करता हूँ PDF के थुरूई लूँगा ताकि आप लोगों को proper PPT मिल जाए इदर ताकि मुझे question लिखना ना पड़े तो around round 30 से 35 question हम करने वाले हैं अगली क्लास में उस क्लास के बेसबरी से इंतजार जलू करना मिलता हूँ आपको इसी जौस के साथ अगली क्लास में और आखरी बार आप लोगों को फिर से मैं request करता हूँ कि वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा ठीक है ठीक्यू बिटा रामानूण बहुत अच्छ लगा लक earlier रवी कुमार प्रदीप अरभी आप लोकों कब बड़ा अच्छा लगा है बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग साथ साथ पढ़ते हो ठीके बिटा God bless you जैहिंद बच्चो